हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बिना एक भी पैसा खर्च किए ऐसी वेस्ट प्लास्टिक बॉटल से हैंगिंग Multi level planter बनाने का एक बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी। तो Multi level planter बनाने के लिए सबसे पहले आप जितने लेवल्स का प्लांटर बनाना चाहते हैं उतनी ही बॉटल्स ले लीजिए। मैं तीन लेवल वाला प्लांटर बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने ये तीन बॉटल्स ली हैं। अब सभी बॉटल्स पर ऐसे एक रेक्टेंगल बना लीजिए और फिर इस रेक्टेंगल को कट कर लीजिए। ये देखिए, मैंने तीनों बॉटल्स के रेक्टेंगल्स कट कर लिए हैं। अब हमें बॉटल्स में ऐसे होल्स करने हैं। हैंग करने के लिए रेक्टेंगल की चारों साइड्स पर ऐसे एक एक होल कर लें और ड्रेनेज के लिए ऐसे नीचे होल्स कर लें। अब इन्हें हैंग करने के लिए दो इक्वल लेंथ की मजबूत रोप्स ले लीजिए। आप ये प्लांटर जितने लेवल्स का बना रहे हैं और आपको ये जितनी ऊंचाई पर टांगना है उसी के अकॉर्डिंग ही आप रोप की लेंथ रखिएगा। अब आपको सबसे ऊपर वाली बॉटल जिस ऊंचाई पर रखनी है उस पॉइंट को रोप पर मार्क कर लें। ये देखिए, मैंने ये टेप्स लगाकर पॉइंट मार्क कर लिए हैं। अब रोप का एक एंड ऐसे एक होल में डालें और रोप को मार्क्ड पॉइंट तक ऐसे निकाल कर अच्छे से टाइट नोट्स लगा दें। अब रोप के दूसरे एंड को उसी साइड के दूसरे होल से पहले जैसे ही मार्क्ड पॉइंट तक निकाल कर ऐसे नोट्स लगा लें। अब ऐसे ही रोप के दोनों एंड्स को दूसरी बॉटल के होल्स में से निकाल लें और आप दोनों बॉटल्स में जितना गैप रखना चाहते हैं उतना गैप रखकर नोट्स लगा दें। ऐसे ही आप जितनी बॉटल्स लगाना चाहते हैं उतनी बॉटल्स लगा लें। ये देखिए, मैंने तीनों बॉटल्स लगा ली हैं और अब ये ऐसा लग रहा है। अब बॉटल्स के इन बचे हुए दोनों होल्स में दूसरी रोप को इसी तरह ही लगा लें। ये देखिए, दोनों रोप्स लगाने के बाद ये ऐसा लगेगा। अब इसमें अपनी पसंद के प्लांट्स लगा लीजिए और बस आपका Multi level hanging planter ready हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी तो please like करें, शेयर करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें। Thank you and happy gardening.